अगर आप मेरे चैनल की उपर नियू है तो प्लीज गाइस लाइक सब्सक्राइब प्लीज कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आपको क्रिप्टो करंसी की सारी इंफोर्मेशन और बेस्ट प्राइस प्रेडिक्शन मैं करने की कोशिश करूंगा मैं definitely आपको बोलता हूँ आपको कोई ना कोई बेनिफिट ज़रूर होगा और मैं इतनी guarantee से बोलता हूँ कि जो मेरे content होगे सबसे unique होगे अब तक जो आपने अपने दिमाग के अंदर जो कच्रा भरा हुआ है उसको आप टलीड कर दीजिए और fresh mind के साथ एक new शुरुवात कीजिए जिसके अंदर आपको सिरफ अच्छी information ही adopt कीजिए अगर आप मेरे channel की उपर नियु है तो please like कर दीजिएगा आज का जो हमारा topic है ethereum की उपर है ethereum का second part है इसके अंदर हम ethereum का bottom होगा उसको find out करने की कोशिश करेंगे अगर आपने मेरा part 1 next cycle of ethereum high का नहीं देखा तो please guys मैं आपसे recommend करूँगा कि आप ये parts जरूर देखिएगा इसके अंदर मैंने high बताने की कोशिश की है कि जो next parabolic moment आएगी उसके अंदर जो ethereum का price होगा वो कहां तक hit कर सकता है so guys please definitely आप इस video को जरूर देखिएगा और उसी परकार bitcoin की भी video बनी होई है high की और bottoms की इसको भी आप definitely देखिएगा बहुत अच्छी videos हैं शाहिद आपने अभी तक कहीं देखिए नहीं होगी ऐसी videos तो मैं आपको recommend करूँगा please मेरे कहने के उपर आप सिर्फ ये तीन videos और ये fourth जो आज चल रही है definitely देखिएगा so आज का हमारा जो देख सकते हैं जो ethereum का जो next cycle of bottom part 2 है इसके उपर video मैंने create की है इसके अंदर हम बात करेंगे जो bottom होगा ethereum का वो कहां तक hit कर सकता है उसी की उपर पूरी की पूरी calculation होगी अभी आप देख सकते हैं कि जो ethereum के दो bottom लग चुके हैं आपको पता है एक 80 डोलर का लगा और फिर से 80 डोलर का लगा दो bottom लगे हैं एक 2018 के अंदर लगा था एक लगा था 2020 की अंदर यानि कि ये जो 80 डोलर का जो sport बना हुआ है ethereum का बहुत ही वो important sport है अगर कभी market के अंदर ऐसी कोई negativity news आती है जो present day चल रहा है जैसे आज date 16th मई 2020 है जानि कहने का मतलब यह जो 2020 का जो year होगा अगर इसके अंदर कोई bad news नहीं आती तो तब तक तो ठीक है अगर bad news आ जाती है वो किसी भी परकार की bad news हो सकती है वो आपको पता है चाहे वो founder की accordingly जाहां फिर वो world के जो crisis हो सकते है उसकी accordingly भी हो सकते है तो फिर आपको यह इथेरियम का price $50 से below देखने को मिल सकता है so hope करते हैं कि ऐसा ना हो so हम अपने topic के उपर आते हैं $80 के दो bottoms लगे हुए है इसके अंदर हमने क्या किया जो next bottom होगा उसको find out करने के लिए हमने value of x जानिकि x की value को find out करने की कोशिच की गई है और जो x की value कैसे find out की गई है आप देख सकते है 80 plus 80 को हमने equal to करके 160 ले लिया यह सिर्फ value है इसको आप $ के अंदर मत convert करिएगा यह सिर्फ एक mathematic value है इसके अंदर क्या किया गया 80 plus 80 यानि जो 2018 का जो bottom लगा था वो बला 80 और 2020 का जो bottom लगा था उसका 80 तो उन्हों को plus किया 160 हमें x की value find out की गई है so next क्या होगा next हमने जो calculation ली है वो 2021 से लेकर 2025 तक की calculation ली गई है इसकी अंदर हमने कुछ नहीं किया 160 x 4 किया हुआ है और उसका जो आंसर आया वो 640 आया उसी परकार 160 x 5 उसका आंसर 800 है फिर उसी बाद 160 x 6 उसका आंसर 960 है इसी परकार मैंने इसको यह पूरी calculation की हुई है 2021 का जो टार्गेट आया वो 640 आया उसके बाद 22 का टार्गेट हमारे पास 800 आया उसके बाद हमारे हमारा जो 2023 का टार्गेट 960 आया ऐसे मैंने पूरी की पूरी calculation की गई है और यहां पर मैं एक और बात include कर देना चाहता हूँ जो बंदे mid term के लिए बोलते हैं कि हम इथेरि सेल आउट कर सकते हैं एक साल के अंदर अंदर यह उनका सेफ साइड होगी अगर आपने सिर्फ अफनी मनी को 2x या 3x करना है आप 640 के उपर exist कर सकते हो इस मार्केट से सो हम आगे चलते हैं गाई उसके बाद में उसके बाद आप देख सकते हैं कि यह जतने भी values निकल लिए यह हमने y की value calculate की गई है आपको अगर यह 4567 कैसे आता आप मेरी पिछली वीडियो देख लीजिएगा उसके अंदर मैंने बताया fully कि यह 45678 value कहां से लिए गई है तो यह हमारे पास पूरी की पूरी y की value निकल गई है y1 की value 640 y2 की value 8000 y3 की value 960 y4 की value 1120 y5 की value 1280 यह सारी की सारी values निकल चुकी है अब हमने क्या किया यो y की value को find out करना था उसको हमने क्या किया हमने सभी values को add कर दिया यानि यह जितने values थी इन सभी value को हमने add कर दिया 640 plus 800 plus 960 plus 1120 plus 1280 और equal to कर के हमारे बास यह value निकल के आइए वो निकल के आइए 4800 value of y यानि कि y की यह value निकल के आइए 4800 अब इसके बाद हमने क्यों सा step अजमाया आप देख सकते हैं उसके बाद जो हमारा step था उसके अंदर हमने कुछ नहीं किया जितने years थे आप देख सकते हैं 21, 22, 23, 24, 25 यानि 5 year को हमने किया 4800 जो actual value निकल कर आई थी y की उसके साथ हमने इसको calculate कर दिया और जो हमारा answer निकल के आया वो निकल के आया 960 ETH bottom जानि कि 960 dollar bottom होगा अगले parabolic moment आने के बाद का जानि कि जो पिछली वीडियो आप में देख ली जिएगा जो part 1 है उसके अंतर हाई बताया गया उसके बाद का जो bottom लगेगा वो ये bottom लगेगा 960 dollar का जो bottom होगा जानि जो अगली जो bear market चलेगी व वीडियो पसंद आई होगी ये बहुत ही अच्छी वीडियो मैंने आपके लिए बनाई है calculation करके please guys support कीजिए हमारे चैनल को बहुत मेंनत लगती ऐसी वीडियो क्रेट करने के लिए अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखी हुई है तो मैं आपको आपसे फिर से एक बार recommend क करूंगा आप प्लीज डेफिनेटल ये वीडियो देखिएगा बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए बनी हुई है अगर किसी को यह नहीं पता कि बिटकोइन का है तो आप देख सकतेंगे बिटकोइन हालविंग और माइनिंग कैसे होती है इसकी भी वीडियो लोंग टर्म कोईन्स है उसकी भी पूरी बात की गई है बिटकोइन का जो बुलिश और बेरिश मोमेंट था वो भी मैंने बताया हुआ है कौंसे बेस्ट कोईन्स होंगे कौंसे बेस्ट वॉलेट्स हैं सारी वीडियो अवेलेवल है और ये हाउट बोल्टन स्टार्ट ये